नमस्कार दोस्तों, अभी अभी इस वक्त की सबसे बड़ी और भयंकर खबर राजस्थान से आ रही है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें एक बार फिर से राजस्थान में आज तक की सबसे बड़ी छापेमारी की गई है। दोस्तों एक साथ लगभग दो से तीन जिलों में बड़ी रेड राजस्थान में दोस्तों हुई है और अब तक इकतालीस करोड़ रुपए दोस्तों हैं जो गिने जा चुके हैं और अभी भी दोस्तों जो रेड है वो लगातार जारी है। दोस्तों आपको बता दें इनकम टैक्स की जो ये रेड है ये जयपुर जोधपुर में जो दो ठेकेदार समूह है उनके उन्नीस ठिकानों पर दोस्तों छापा पड़ा है और इसमें दोस्तों अब तक इकतालीस करोड़ रुपए हैं जो दोस्तों यहां पर कलेक्ट कर लिए गए हैं। राजस्थान में आयकर विभाग की छापेमारी कार्रवाई लगातार जारी है। आयकर विभाग की टीम ने मंगलवार को एक बार फिर छापा मारा है। राजधानी जयपुर और जोधपुर के दो ठेकेदारों समूह के करीब उन्नीस ठिकानों पर दोस्तों ये छापे मारे हैं। आयकर विभाग के अधिकारियों ने कर चोरी की सूचना पर छापे मारे हैं। आयकर विभाग की अन्वेष शाखा की कार्रवाई से करोड़ों रुपए की आयकर चोरी उजागर हो सकती है। फिलहाल लगातार कार्रवाई जारी है। स्थानीय पुलिस के सहयोग से आयकर विभाग के अधिकारियों ने कार्रवाई को दोस्तों अंजाम दिया। वहीं आपको बता दें एक साथ उन्नीस ठिकानों पर दोस्तों छापे मारे गए हैं। उल्लेखनीय है कि हाल ही में आयकर विभाग ने राजस्थान के बड़े ज्वेलर और खनन व्यापारियों के ठिकानों पर छापे मारकर करोड़ों रुपये से अधिक की कर चोरी पकड़ी थी। आयकर विभाग से जुड़े सूत्रों ने बताया है कि अल सुबह छापेमारी की कार्रवाई शुरू की गई। अचानक हुई कार्रवाई से अफरा तफरी मच गई। आयकर विभाग के अधिकारी कार्रवाई के दौरान दस्तावेज खंगाल रहे हैं। दो ठेकेदार समूह के उन्नीस ठिकानों पर छापा मारा गया है। आयकर विभाग की अन्वेषण शाखा ने छापेमार कार्रवाई की है। आयकर विभाग के अधिकारियों को दिनों से, कई दिनों से दोस्तों ठेकेदार समूह के जो ठिकाने हैं यहाँ पर काली कमाई की जानकारी मिल रही थी। आयकर विभाग की टीम ठेकेदार समूह के बैंक लॉकर्स को भी लगातार खंगाल रही है। यानी कि दोस्तों यहाँ पर मोटी रकम मिलने वाली है। और आपको बता दें इससे पहले दोस्तों अब तक हाल ही में उजागर की थी दोस्तों इकतालीस करोड़ की काली कमाई, क्योंकि जो दोस्तों इनकम टैक्स है लगातार कार्रवाई कर रही है। ऐसा नहीं कि राजस्थान में ही ये है दोस्तों कार्रवाई चल रही है, उत्तर प्रदेश में भी ये चल रही है। कई ऐसे राज्य हैं जहां पर दोस्तों इनकम टैक्स की रेड चल रही है। और उल्लेखनीय है कि चौदह फरवरी को आयकर विभाग की टीम ने राजस्थान के दो बड़े कारोबार जो कारोबारियां हैं उनके ठिकाने पर दोस्तों छापा मारकर इकतालीस करोड़ रुपए की काली कमाई उजागर की थी। तो दोस्तों यहां पर आपको बता दें आपको हर अपडेट हमारे चैनल पर मिलती रहेगी। आप अभी ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर करें तथा आप कहां से वीडियो देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताएं। धन्यवाद। जय हिंद।